SWP यानी Systematic Withdrawal Plan regular income पाने का अब एक बहुत ही पॉपुलर सोर्स हुए जा रहे हैं। SWP के माध्यम से आप मंथली, क्वार्टरली, ईयरली पैसा निकाल सकते हैं। Systematic Withdrawal Plan यानी opposite of systematic investment plan. Systematic investment plan SIP के माध्यम से आप एक सिस्टमैटिक वे में इन्वेस्ट करते हैं और एक निश्चित समय बाद आपका एक बड़ा कॉर्पस इकट्ठा हो जाता है। लेकिन SWP में पहले आप एक बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट करते हैं और एक सिस्टमैटिक तरीके से वहां से विड्रॉल कर कर एक Regular Income पाते हैं। SWP में भी आपको कंपाउंड इंटरेस्ट का फायदा मिलता है और आज देश में बहुत सारी ऐसी म्यूचुअल फंड स्कीम्स हैं जिनके माध्यम से आप SWP कर सकते हैं। लेकिन 2024 में कौन सी स्कीम्स हैं SWP के लिए बेस्ट, इस वीडियो में हम आपको यही जानकारी देंगे। नमस्कार, मैं हूं मनीष तनेजा और आप देख रहे हैं ZFunds। ZFunds जहां अब आप ले सकते हैं लोन अगेंस्ट Mutual Funds. जी हाँ, कहीं से भी कभी भी क्यों आपने म्यूचुअल फंड investments, उन investments को कोलैटरल रखकर अब आप एक लोन ले सकते हैं। आज ही ZFunds ऐप डाउनलोड करें और बात करें अपने ZFund expert से। तो आइए पहले जानते हैं Systematic Withdrawal Plan SWP किन इन्वेस्टर्स के लिए सही है। अगर आप एक सैलरीड पर्सन हैं और कुछ समय बाद रिटायर होने वाले हैं, जिससे आपको एक मुश्त बड़ा अमाउंट मिलने वाला है, और आप चाहते हैं कि इस अमाउंट के ज़रिए बगैर कुछ काम किए आपको एक मंथली इनकम आती रहे, तो SWP आपके लिए एक बेहतरीन ऑप्शन है। वहीं यदि अगर आप एक सैलरीड पर्सन हैं और आपको बोनस के रूप में एक मुश्त अमाउंट मिल रहा है, तो ये पैसा इन्वेस्ट कर कर आप SWP के माध्यम से अपनी मंथली इनकम बढ़ा सकते हैं। अगर आप एक बिजनेसमैन हैं और आपके पास इस समय कुछ लमसम अमाउंट है जिसके माध्यम से आप एक Passive Income चाहते हैं, तो SWP आपके लिए भी बेटर ऑप्शन है। Systematic Withdrawal Plan हम ZFunds में डायनेमिक एसेट एलोकेशन वाले Mutual Funds में करवाते हैं। डायनेमिक एसेट एलोकेशन वाले Mutual Funds यानी ऐसी म्यूचुअल फंड स्कीम्स जिनमें कुछ पैसा इक्विटी में है, कुछ पैसा डेट में और कुछ पैसा कमोडिटीज में। ये फंड्स प्योर इक्विटी फंड से कम वॉलेटाइल होते हैं और प्योर डेट फंड से ज़्यादा रिटर्न देते हैं। अगर आप हाइब्रिड Mutual Funds के बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो इन स्कीम्स में बनाए गए हमारे वीडियो ज़रूर देखें। ये वीडियोज़ आप पाएंगे इस वीडियो के एंड में। अब SWP का मतलब ये नहीं है कि अगर आप रेगुलरली पैसा निकालते रहेंगे तो आपका कॉर्पस ही खत्म हो जाएगा। ये Mutual Funds की खासियत है। अगर आप SWP कर रहे हैं तो एक ऐसे रेट पे करें जिससे आपका principal ना इरोड हो। एग्जाम्पल से समझाता हूँ। मान लीजिए आपने एक डायनामिक एसेट एलोकेशन फंड में SWP शुरू करी। डायनामिक एसेट एलोकेशन फंड से हम उम्मीद रख सकते हैं कि वे सालाना 10 से 12% का रिटर्न देंगे, तो आप अपना एनुअल विड्रॉल साढ़े छः से सात परसेंट रखें। इससे होगा ये कि आपका सारा कॉर्पस इरोड नहीं होगा। लाख रुपया लगाया हुआ अगर साल में दस परसेंट की दर से बढ़ता है और उसमें से आप साढ़े छः सात परसेंट निकाल लेते हैं तो आपका लाख रुपया कम नहीं होगा। आइए एक एग्जाम्पल से समझते हैं। आपने SWP के माध्यम से 10 लाख रुपया इन्वेस्ट किया जिस पे आप हर महीने पॉइंट फाइव परसेंट निकाल रहे हैं, यानी सालाना छः परसेंट। ये पैसा आप निकाल रहे हैं पाँच सालों तक। इस हिसाब से पाँच सालों में तीन लाख रुपया आपने निकाल लिया।
फिर भी अगर फंड 12 परसेंट पे ग्रो करता है तो आपका पैसा हो जाएगा तेरह लाख साठ हज़ार छः सौ पैंतीस रुपये। अगर आपने यही टाइम पीरियड पाँच साल से बढ़ाकर दस साल कर लिया और आप हर साल छः परसेंट का विड्रॉल करते हैं, यानी point five percent withdrawal every month, तो इन दस सालों में छः लाख रुपए तो हो गया आपका विड्रॉ और आपके दस लाख रुपए की वैल्यू हो जाएगी लगभग nineteen lakh ninety seven thousand rupees. याद रखें, यहाँ हमने माना है कि ये फंड बारह परसेंट का सालाना रिटर्न जनरेट कर रहा है। Mutual Funds में SWP का एक और फायदा है, ये Regular Income आप इन्वेस्ट करने के अगले महीने से पा सकते हैं। इसमें कोई लॉक इन पीरियड नहीं है। डायनामिक Mutual Funds की categories open ended mutual fund category होती है। इनमें आप कभी भी पैसा निकाल सकते हैं और कभी भी पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो Mutual Funds में SWP का सबसे बड़ा फायदा यह हुआ कि मंथली इनकम अगले महीने से ही शुरू हो गई। इसमें किसी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी की तरह पाँच साल या दस साल वेट करने की आवश्यकता नहीं है। SWP का एक फ़ायदा और है, आप डिसाइड कर सकते हैं किस डेट को ये विड्रॉल हो और कितना अमाउंट विड्रॉ हो। ये फंड मैनेजर पर डिपेंडेंट नहीं है। डेट और विड्रॉल के अमाउंट को चूज करने की आज़ादी इन्वेस्टर के पास है। हमारी ZFunds की रिसर्च टीम ने SWP investment के लिए चार स्कीम्स को आइडेंटिफाई किया है। इसमें से पहली स्कीम है HDFC Balanced Advantage Fund. इस स्कीम ने पिछले पाँच सालों में 21.53% का एनुअल रिटर्न दिया है और पिछले 10 सालों में 15.17% का एनुअल रिटर्न दिया है। ये एक open ended mutual fund scheme है। आप इसमें कभी भी पैसा लगा सकते हैं और कभी भी पैसा इस म्यूचुअल फंड स्कीम से निकाल सकते हैं। क्योंकि ये डायनामिक एसेट एलोकेशन की म्यूचुअल फंड स्कीम है, इसमें कुछ पैसा इक्विटी में है, कुछ पैसा फिक्स्ड इनकम इंस्ट्रूमेंट्स में लगा हुआ है। हमारी दूसरी स्कीम है ICICI multi asset allocation fund. इस स्कीम ने पिछले पाँच सालों में 21.52% का सालाना रिटर्न दिया है और पिछले 10 सालों में 15.17% का सालाना रिटर्न दिया है। इस स्कीम के माध्यम से भी SWP करके Regular Income पा सकते हैं। हमारी अगली स्कीम है ईडलवाइस Aggressive Hybrid Fund. इस स्कीम ने पिछले पाँच सालों में 19.5% का एनुअल रिटर्न दिया है और पिछले 10 सालों में 13.97% का एनुअल रिटर्न दिया है। ये भी एक हाइब्रिड म्यूचुअल फंड स्कीम है। हमारा अगला फंड है HSBC Aggressive Hybrid Fund. ये फंड भी ईडलवाइज एग्रेसिव हाइब्रिड फंड की तरह एक एग्रेसिव हाइब्रिड म्यूचुअल फंड है। इस स्कीम ने पिछले पाँच सालों में 16.43% का एनुअल रिटर्न दिया है और पिछले 10 सालों में 13.29% का एनुअल रिटर्न दिया है। इन सारे फंड्स के बारे में अधिक जानकारी के लिए और कैसे सेट की जाए SWP ताकि आती रहे आपको एक रेगुलर मंथली इनकम, इस सारी जानकारी के लिए आज ही ZFunds ऐप डाउनलोड करें और बात करें अपने जेड फंड एक्सपर्ट से। ZFunds, जहां है आपकी इन्वेस्टमेंट्स सही और आसान।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.